Hello dear students, welcome back to my study medal channel. और आज के जो वीडियो है उसमें हम लोग पढ़ने और समझने वाले हैं कार्यपत्रक इक्यासी यानी वर्कशीट नंबर 81, जो Class 9th के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत इतिहास के पाठ तीन से संबंधित है और जिसका टॉपिक है नाजीवाद और हिटलर का उदय सिक्स, यानी कि आज छठा पार्ट हम लोग देखेंगे और दिनांक है सात फरवरी 2022। तो बच्चों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करना न भूलें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। अभी तक जो हम लोगों ने देखा है उसमें हम लोगों ने देखा कि हिटलर किस तरीके से जर्मन लोगों का दिल जीतता है और उनको लोक लुभावने नारों के द्वारा वो जो है सत्ता में काबिज होता है और चांसलर बनता है, और फिर धीरे-धीरे किस तरीके से वो लोकतांत्रिक व्यवस्था को ही ध्वस्त कर देता है और उसका जो विचार था वो किस तरीके से क्या-क्या विचार थे महिलाओं के प्रति, युवाओं के प्रति और विश्व के प्रति। तो आज का जो टॉपिक है उसके अंतर्गत आज हम लोग देखेंगे तो जो उसका दृष्टिकोण था उसका उसने प्रचार कैसे करवाया, ठीक है, और उसके इस दृष्टिकोण पर लोगों की राय क्या थी, प्रतिक्रियाएँ क्या थी, और जो उसने साठ लाख यहूदियों को मरवाया था उसको क्या बोलते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखेंगे नाज़ी विश्व दृष्टिकोण का प्रचार। देखिए, नाज़ी शासन ने मीडिया का बड़ी होशियारी से इस्तेमाल किया। जो हिटलर का शासन था, मतलब हिटलर के द्वारा जो मीडिया था जिसके द्वारा लोगों को सूचनाएँ दी जाती है, उसका बड़े ही समझदारी से, होशियारी से इस्तेमाल किया गया। उन्होंने अपने तौर तरीकों को बयान करने के लिए नए शब्द ईजाद किए। मतलब जो उनके तौर तरीके थे उसको लोगों तक पहुंचाने के लिए नए नए शब्द का इस्तेमाल किया, ठीक है। नाज़ियों ने अपने अधिकृत दस्तावेजों में हत्या या मौत जैसे शब्दों का कभी इस्तेमाल नहीं किया। आप समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा समझदारी की होगी, मतलब इतनी व्यापक मात्रा में हत्याएँ हुई, लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया, लेकिन उनके किसी भी दस्तावेज में ये दो शब्द हमें देखने को नहीं मिलते हैं, न तो हत्या का शब्द और न ही मौत का। सामूहिक हत्याओं को विशेष व्यवहार, अंतिम समाधान यहूदियों के संदर्भ में, ठीक है। और देखिए, जो सामूहिक हत्याएँ हुई थी उसको बोला गया विशेष व्यवहार, मतलब पता ही नहीं चलेगा कि हत्याएं हुई है, विशेष व्यवहार बोला गया। अंतिम समाधान, जिसे यहूदियों के संदर्भ में देखा जाए तो उसको बोला गया अंतिम समाधान, मतलब इनका कोई और समाधान था ही नहीं। और जो विकलांग थे, जो किसी काम के नहीं थे, उनके लिए बोला गया यूथनेजिया, ठीक है। और चयन और संक्रमण मुक्ति आज शब्दों का प्रयोग किया गया। अब इन शब्दों से आप कहीं भी नहीं सोच सकते कि किसी की हत्या या किसी को मौत के घाट उतारा गया होगा। शब्द क्या क्या थे? सामूहिक हत्या का बोला गया विशेष व्यवहार, ठीक है। अंतिम समाधान यहूदियों के संदर्भ में बोला गया। यूज यूथेनिया बोला गया विकलांगों के संबंध में, ठीक है। और भी एक शब्द था चयन और संक्रमण मुक्त, ठीक है। तो ये सब प्रयोग किए गए थे। और इवैक्यूएशन खाली कराना का आशय था कि लोगों को गैस चैम्बरों में ले जाना, और इन सभी लोगों को, चाहे वो विकलांग हो, यहूदी हो या जिनका भी कत्लेआम किया गया, उन लोगों को कत्ल खाने पर ले जाना, जो गैस चैम्बर बने थे पोलैंड में, जहाँ पर ले जाके इन लोगों को मार दिया जाता था, तो वहाँ पर ले जाने को बोला जाता था इवैक्यूएशन, ठीक है। और जिसका अर्थ होता था खाली कराना। गैस चैम्बरों को संक्रमण मुक्त क्षेत्र कहा जाता था। अब देखिए, जहाँ जो कत्ल खाना था, जहाँ पर लोगों को मारा जाता था, तो उसको नाम दिया गया था संक्रमण मुक्त क्षेत्र, ठीक है। गैस चैम्बर स्नान घर जैसे दिखाई देते थे। आप सोच सकते हैं जो गैस चैम्बर थे जहाँ पर लोगों का कत्लेआम होता था, वो बिल्कुल स्नान घर जैसे दिखाई देते थे। उनमें नकली फव्वारे भी लगे होते थे। नाज़ी विचारों को फैलाने के लिए तस्वीरों, फिल्मों, रेडियो, पोस्टरों, आकर्षक नारों और इश्तहारी पर्चों का खूब सहारा लिया जाता था। जो नाज़ियों के विचार थे, जो हिटलर के विचार थे, उसके प्रचार प्रसार के लिए क्या होता था, जैसे आज की डेट में आप देखते होंगे तस्वीरें शेयर की जाती है, फिल्मों में वर्णन होता है, रेडियो पे, पोस्टरों में और अच्छे अच्छे नारों के द्वारा, और कुछ पर्चे भी बांटे जाते थे। तो इन सब के द्वारा नाज़ी विचारों का प्रचार प्रसार होता था। पोस्टरों में जर्मनों के दुश्मनों की खास छवियां दिखाई देती थी। जो जर्मन थे, आर्य जर्मन, उनके जो वो लोग अपने आप को, जो जिसे वो अपना दुश्मन मानते थे, उनकी छवियां उस पर साफ-साफ दिखाई देती थी और उनका मजाक उड़ाते हुए भी दिखाया जाता था, उन्हें अपमानित किया जाता था, उन्हें शैतान के रूप में पेश किया जाता था, ठीक है। समाजवादियों और उदारवादियों को कमज़ोर और पथ भ्रष्ट तत्वों के रूप में प्रस्तुत किया जाता था।
जो समाजवादी विचारक थे और उदारवादी विचारक थे, जो उनके हिसाब से काम करने वाले थे, ठीक है, तो उनको जो है जर्मन के द्वारा, जो आर्य जर्मन थे उनके द्वारा जो उनका पथभ्रष्ट कहा जाता था, उन्हें विदेशी एजेंट कहकर बदनाम किया जाता था। नाज़ीवाद ने लोगों के दिलो दिमाग पर गहरा असर डाला, उनकी भावनाओं को भड़काकर उनके गुस्से और नफरत को अवांछितों पर केंद्रित कर दिया। देखिए, आपको पता है कि जो विश्व युद्ध हुआ था प्रथम, उसके द्वारा जर्मनी पे बहुत सारा आर्थिक और हर प्रकार के दबाव थोप दिए गए थे और जिसको वहाँ की जनता झेल रहे थे और काफ़ी परेशान थे, और इन सभी चीज़ों का फ़ायदा लिया हिटलर ने, ठीक है, उनको लोकतंत्र के खिलाफ भड़काया, ठीक है, और उनकी भावनाओं पर समझ लीजिए उसने अधिकार कर लिया और उन्हीं सब का फ़ायदा लेते हुए उनके दिलो दिमाग में नफ़रत भरा और सबको जो है यहूदियों के खिलाफ और जो मित्र राष्ट्र थे उनके खिलाफ कर दिया। अब देखिए इस पे लोगों की प्रतिक्रिया क्या थी, आम लोगों की, नाज़ीवाद पर लोगों की प्रतिक्रिया के अंतर्गत हम लोग देखेंगे। देखिए, बहुत सारे लोग नाज़ी शब्द भंडार और धुआंधार प्रचार का शिकार हो गए, क्योंकि जो हिटलर के नारे थे वो इतने प्रबल थे कि हम आपको सम्मान दिलाएंगे, आपके देश को सम्मान दिलाएंगे, आप देश के लिए हो न कि देश आपके लिए है, जो भी बेरोजगार है सबको रोजगार दिलाने का काम होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी उसके नारों में। वे दुनिया को नाज़ी नज़रों से देखने लगे और अपनी भावनाओं को नाज़ी शब्दावली में ही व्यक्त करने लगे। उन्हें पक्का विश्वास था कि नाज़ीवाद ही देश की तरक्की के रास्ते पर लेकर जाएगा, यही व्यवस्था सबका कल्याण करेगी। लेकिन बहुत सारे लोगों ने नाज़ीवाद का जमकर विरोध किया। हालांकि अधिकांश लोग कोई विरोध कदम उठाने, अपना मतभेद व्यक्त करने, नाज़ीवाद का विरोध करने से डरते थे। वे अपने दिल की बात कहने के बजाय आंखें फेर कर चल देना ज़्यादा बेहतर मानते थे, क्योंकि हिटलर उस समय तानाशाह हो गया था। अगर कोई ऐसा करने की जरूरत भी करता तो वो उसको मरवा डालता। तो लोग बोलने से डरते थे और वही होता है ज़्यादातर चीज़ों में, जैसे आंखें फेर लेना, तो लोग ये कर पाते थे। और बाकी विरोध भी हुआ, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने हिटलर को सपोर्ट किया।
और इसके आगे देखिए महाध्वंस, मतलब हिटलर ने किस तरीके से लोगों का सफाया किया। देखिए इन्हीं सामूहिक कत्लेआमों को महाध्वंस, होलोकॉस्ट भी कहा जाता था। जो सामूहिक कत्लेआम हुए, ठीक, उसको जो है महाध्वंस या होलोकॉस्ट कहा जाता है। जो कुछ हुआ उसकी गवाही घेटों और कैंपों में नारकीय जीवन भोगने वालों के लिए दस्तावेजों आदि में स्पष्ट देखी जा सकती है। उनमें से बहुतों ने डायरियाँ लिखी, नोटबुक लिखी और दस्तावेजों के संग्रह बनाए। दुनिया के बहुत सारे हिस्सों में स्मृति लेखों, डायरी, साहित्य, वृत्तचित्रों, गीतों, स्मारकों और संग्रहालयों में इस महाध्वंस का इतिहास और स्मृति आज भी जिंदा है। मतलब दुनिया के बहुत सारे लेखों में अगर हम लोग देखते हैं, तमाम किताबों में इस समय के जो हिंसा हुई थी उसके विषय में साफ-साफ देखने को मिलता है। और ये सारी चीज़ें उन लोगों के लिए एक श्रद्धांजलि है जिन्होंने उन कठिन दिनों में भी प्रतिरोध का साहस दिखाया था। उन लोगों के लिए भी ये सारी बातें शर्मनाक यादगार हैं जिन्होंने ये जुल्म ढाए, और उनके लिए चेतावनी है जो खामोशी से सब कुछ देखते रहे। देखिए, अगर कुछ लोगों ने विरोध नहीं किया होता, कहीं भी अगर क्रांति आती है तो चुप रहने से क्रांति नहीं होती। अधिकार अप, अपने अधिकार लोग ऐसे ही चुप रह कर नहीं ले पाते, उसके लिए क्रांति करनी पड़ती है। और जो क्रांति करता है उसका नाम लोग जो है सम्मान से लेते हैं, और जो चुप रह जाते हैं, जो गुलामी सहना पसंद करते हैं, उन्हीं को कायर समझते हैं। ठीक है, तो जो सामूहिक कत्लेआम हुए थे उसको जो है महाध्वंस के रूप में जानते हैं। तो आज की वर्कशीट में आपसे कुल चार प्रश्न पूछे गए हैं, तो आइए इनका आंसर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, हिटलर ने नाज़ी विश्व दृष्टिकोण को जर्मनी में किस प्रकार आकर्षक बनाया? तो इसमें ऐसे लिखेंगे, पहला, हिटलर ने नाजीवाद विचारधारा के प्रचार के लिए मीडिया का सहारा लिया। ठीक है, उसमें जो भी चीज़ें उसके द्वारा प्रयोग की गई उसमें कहीं भी मौत और हत्या शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। नाजीवाद विचारधारा के प्रचार प्रसार के लिए भ्रामक शब्दों का प्रयोग किया गया, जैसे विशेष व्यवहार, अंतिम समाधान इत्यादि। नाजीवादी विचारों के प्रचार के लिए फिल्मों, रेडियो, टीवी, पोस्टरों तथा नारों इत्यादि का सहारा लिया गया। नाजीवाद विचारधारा के विरोधियों का विदेशी एजेंट कहकर मजाक उड़ाया जाता था। जो नाजीवादी विचारधारा के जो विरोधी थे, जो नाजीवाद विचारधारा को न मानने वाले थे, उनको विदेशी एजेंट कहकर पुकारा गया। और पांचवा हो जाएगा, नाजीवाद विचारधारा का समर्थन न करने वालों को देश विरोधी बताया जाता था।
जो अगला प्रश्न है, महाध्वंस का अर्थ नाजियों के लिए और यहूदियों के लिए किस प्रकार भिन्न था? तो इसमें लिखेंगे, नाजियों के लिए महाध्वंस का अर्थ था अवांछितों से छुटकारा, जिसको फाइनल सॉल्यूशन कहा जाता था। जो नाजी विचारक थे उनके हिसाब जो महाध्वंस का अर्थ था वो ये था कि अवांछितों से छुटकारा, मतलब जिनकी कोई आवश्यकता ही नहीं है उनसे हमें छुटकारा मिल जाएगी, फाइनल सॉल्यूशन, ठीक है। और जो यहूदी थे उनके लिए महाध्वंस कभी न खत्म होने वाली यातना थी, जिसमें उनका काम धंधा, उनके घर सब बर्बाद हो गए और लाखों लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। 1941 में शुरू हुआ यह नरसंहार 1945 में जब तक खत्म होता 60 लाख से ज़्यादा यहूदी मारे जा चुके थे। यहूदियों के अलावा ये लोग भी मारे गए जो हिटलर को नापसंद थे, ठीक है। जो ये नाजी नाजी लोग थे, जो नाजी के विचार को मानने वाले थे, उनके लिए जो महाध्वंस का अर्थ था वो ये था कि अवांछितों से छुटकारा, मतलब जिनकी आवश्यकता नहीं है उनसे हमें छुटकारा मिल जाएगी, और जिसको फाइनल सॉल्यूशन बोला जाता था। और जो यहूदी थे उनके लिए जो महाध्वंस का था वो ये था कि कभी न खत्म होने वाली यातना यानी कि सज़ा, ठीक है। क्योंकि इसके द्वारा क्या हुआ था कि जो यहूदी थे उनके काम धंधा चौपट हो गए थे, बंद हो गए थे, घर बर्बाद हो गए थे। और ये जो 1941 से 1945 के बीच की अगर बात करें तो लगभग 60 लाख यहूदियों को मार दिया गया था, ठीक है। और उन लोगों को भी मार दिया गया था जो हिटलर को पसंद नहीं थे, ठीक है। जो अगला तीसरा प्रश्न है वो है, नासीवाद के प्रचार को आम लोगों ने किस प्रकार लिया? तो इसमें हम लोग लिख लेंगे कि अधिकतर लोग नाजी शब्दावली और प्रचार का शिकार हो गए। उन्हें विश्वास था कि नाजीवाद ही उनके देश के लिए सबसे बेहतर विकल्प है। दूसरा लिख लेंगे, दूसरा समूह उन लोगों का था जिन्होंने नाजीवाद का जमकर विरोध किया। तीसरा लिख लेंगे, एक तीसरा समूह उन लोगों का था जो खामोशी से यह सब देखते रहे तथा विरोध करने से डरते रहे। जो लास्ट प्रश्न है वह है, कल्पना कीजिए कि आप जर्मनी के किसी स्कूल के विद्यार्थी हैं। स्कूल में आपके बहुत सारे यहूदी दोस्त हैं। आपका मानना है कि यही कि यहूदी खराब नहीं होते। ऐसे में आप अपने पिता से क्या कहेंगे, इस बारे में एक अनुच्छेद लिखें। इसके बारे में आपको थोड़ा सा लिखना होगा।
तो देखिए, आज एक स्कूल में मन नहीं लगा। आप ऐसे लिख रहे हैं, आज स्कूल में मन नहीं लगा, पता नहीं क्यों अच्छा नहीं लग रहा था। कुछ दोस्त बातें कर रहे थे कि यहूदियों को देश से निकाला जाएगा। ऐसा ही कुछ मजाक भरा लहजा मेरी टीचर का था। अब तो स्कूल में नई किताबें भी आ गई हैं और उन किताबों में लिखा है यहूदी अच्छे नहीं होते। आपको पता है कि उस समय जो है नस्ल विज्ञान नामक किताब चलाई गई थी। हमें रटाया जा रहा है कि यहूदी हमारे शत्रु हैं। हमें समझाया जा रहा था कि देश की बर्बादी का कारण यहूदी हैं, लेकिन मुझे तो ऐसा कभी नहीं लगता। कोई भी धर्म अच्छा या बुरा नहीं होता। मेरे बहुत से दोस्त हैं जो यहूदी हैं, जो बहुत अच्छे हैं। जब उनके साथ हम खेलते हैं, पढ़ते हैं, बातें करते हैं, कभी नहीं लगता कि वह हमसे अलग हैं। बस इतना ड-, इतना लगता है कि वह भी हमारे देश के हैं। ठीक है, तो ये बात आप ऐसे लिख सकते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ आज की ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.